नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Pratibha videos में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे वास्तु दोष के निवारण के लिए कुछ खास बातों का ख्याल करना। जी हाँ दोस्तों, यह विषय आपके या यूं कहें कि यह आपकी घर की आंतरिक चीजों से जुड़ा हुआ है। हम अपने धर्म से जुड़ी हुई चीजों पर कुछ हद तक विश्वास करते हैं, कुछ हद तक उन्हें अंधविश्वास समझकर टाल देते हैं, लेकिन यह चीजें कहीं ना कहीं आपके ग्रह और आपके जीवन से जुड़ी होती हैं, जो आपके जीवन को इफेक्ट करती हैं। बात करें यदि सुख शांति, ग्रह कलेश या फिर किसी तरह और चीजों की, तो आप यह पाएंगे कि वास्तु दोष इसका एक प्रमुख कारण है। इस वास्तु दोष को दूर करने के लिए कुछ उपाय बताएंगे जिससे गृह कलह, दुख, दोष आपके घर से सदैव के लिए दूर हो जाएंगे। सबसे पहले तो घर में बुजुर्गों का सम्मान करें, उनका अनादर होने पर वास्तु दोष बढ़ता है। बात करें अगर घर के लक्ष्मी की, तो महिलाओं का सम्मान करना बेहद जरूरी है। ऐसा ना करने से आपके घर का वास्तु बिगड़ सकता है। घोड़े की नाल, यदि आप अपने घर के दरवाजे पर जहां से आप प्रवेश करते हैं वहां घोड़े की नाल लगाएं तो यह भी घर से निगेटिविटी को बाहर रखता है और आपके घर में सुख शांति आती है। लाफिंग बुद्धा, जी हाँ, लाफिंग बुद्धा रखने से और डेली उनके पास जाकर थोड़ी देर खड़े होने से या उनके पेट में गुदगुदी करने से आपके घर में ढेर सारी खुशियां आती हैं। मां लक्ष्मी की तस्वीर, मां लक्ष्मी की तस्वीर यदि आप अपने घर में लगाते हैं तो यह बेहद शुभ है, लेकिन आपको मां लक्ष्मी की कौन सी तस्वीर लगानी है यह बेहद ध्यान रखें। कमल पर बैठी हुई मां लक्ष्मी जिनके हाथों से धन की वर्षा हो रही हो, ऐसी तस्वीर ही लगाएं। गणेश भगवान की मूर्ति, गणेश जी को विघ्न हर्ता, संकट हर्ता माना गया है। यह रिद्धि सिद्धि के देवता हैं, या यूं कहें भगवान में सबसे परम पूजनीय देव हैं। इनकी सबसे पहले पूजा की जाती है। ऐसे में इनकी मूर्ति घर में लगाना बेहद शुभ है। बंबू प्लांट, यदि हम बंबू प्लांट की बात करें तो यह भी ग्रीनरी के साथ साथ आपके घर में हरियाली और सुख शांति लेकर आता है। पानी की टंकी की सही दिशा, जी हाँ, यदि आपके घर में पानी की टंकी है तो उसकी सही दिशा ज्ञात होनी बहुत जरूरी है। पानी के टंकी की सही दिशा पश्चिम कोना यानी ईशान कोण होता है। ऐसे में किसी और कोण पर पानी की टंकी का रखना आपके घर में वास्तु दोष को उत्पन्न करता है। भोलेनाथ की मूर्ति, घर में भोले परिवार की मूर्ति जरूर रखें। यह न केवल आपके घर में खुशियां लाती है, बल्कि भोलेनाथ के सर से बहती गंगा आपका कल्याण भी करेगी। एक जल कलश का, अपने घर के बाहरी द्वार पर एक जल कलश का जरूर रखें। यह घर की निगेटिविटी को घर के बाहर रखता है। घर में तुलसी का पौधा होना बेहद जरूरी है। जी हाँ, तुलसी का पौधा आपका वास्तु दोष भी ठीक करता है, आपके घर के रोग को भी दूर करता है। यदि तुलसी का पौधा सूखने लगे तो आप यह समझ जाएं कि आपके परिवार पर कोई संकट आने वाला है। यह एक तरह से आपको पहले से चेतावनी भी देता है। बात करें यदि बाथरूम की, तो इसकी भी सही दिशा ज्ञात होना बहुत जरूरी है। आप घर में सकारात्मक ऊर्जा के लिए सूर्य यंत्र का भी प्रयोग कर सकते हैं। यह भी घर के दोष को दूर करता है। साथ ही घर के मालिक का बेडरूम, ड्राइंग रूम और किचन यह किस दिशा में है, किस दिशा में आप मुंह करके भगवान की पूजा करते हैं या किस दिशा में बैठकर आप भोजन ग्रहण करते हैं, यह छोटी-छोटी बातें वास्तु के दोष को इफेक्ट करती हैं। तो अपने घर में इन बातों से जुड़ी चीज़ों का बेहद ख्याल रखें और वास्तु दोष का निवारण करें। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.